Student, today's our topic is global warming, effect of unbalanced ecosystem. यानी कि अगर हमारा इकोसिस्टम अनबैलेंस हो जाता है तो उसका इफेक्ट क्या होगा, उसका इफेक्ट यानी कि Global Warming. अब Global Warming का मतलब क्या है? वार्मिंग का मतलब कि गर्म होना। तो क्या चीज़ गर्म होगा? अपना ग्लोबल यानी अपना जो एनवायरनमेंट है वो कैसा हो जाएगा? गर्म। Global warming is the rise in the average temperature of the earth, atmosphere and ocean due to the deforestation, pollution and land degradation, etc. Wildlife. Due to deforestation, animals are losing their habitat, because of which their living condition are not satisfied. Because of this, wildlife is being extinct. क्या होगा अगर जंगलों को काट देंगे तो जो एनिमल कहाँ रहते हैं? जंगलों में रहते हैं ना। तो फिर क्या होगा कि वो जो जंगल का जो जंगल एक रूप से क्या है, शेल्टर है, किसके लिए? एनिमल्स के लिए, है ना, जहाँ पे वो रहते हैं। तो एनिमल्स का जो रहने का जगह वो भी क्या हो जाएगा? ख़त्म हो जाएगा। तो एनिमल्स भी क्या होंगे वहाँ पे? ख़त्म होते जाएंगे। Soil Erosion, अगर हमने क्या किया, पेड़ों को काटा तो उससे क्या होगा? Soil Erosion. वो कैसे होगा? देखो, जैसे हमें पता है जो एक पेड़ होता है ना, ट्री होता है, तो उसकी जो रूट्स होती हैं वो क्या करती है, अपने साथ मिट्टी को बांध के रखती हैं, क्योंकि रूट जो होती है, जड़ें जो होती हैं वो काफ़ी नीचे तक होती हैं और काफ़ी फैली हुई होती हैं, तो वो मिट्टी को क्या करती हैं, अपने साथ बांध के रखती हैं, है ना। तो अगर फ्लड आता है तो वो या बरसात आती है तो जो मिट्टी है वो बह के एक जगह से दूसरी जगह पे नहीं जाती। लेकिन अगर हमने पेड़ काट दिए, है ना, तो वहाँ पे क्या होगा, ना रूट्स होंगे ना वो मिट्टी बंधी रहेगी, बरसात आएगा तो जो अपर लेयर होती है सॉइल की वो बह के एक जगह से दूसरी जगह पे चली जाती है। तो इसे, इसे हम क्या बोलते हैं? Soil erosion. The another effect is the soil erosion caused due to deforestation in which roots that tree are not able to hold soil, so soil get float by the running water and cause of landslide. Next हमारे पास देखो defertilization and drought, desertifications and drought है ये। Drought का मतलब क्या होता है? सूखा, और डेजर्ट का मतलब कि वो एक तरह से रेगिस्तान बन जाएगा। Due to deforestation land are clear causing loss of water bodies, loss of vegetation and wildlife. It result to de desertification and drought in the affected area.
Ozone Layer डिप्लेशन। अच्छा, अब देखो Ozone Layer क्या होती है सबसे पहले तो, है ना। Ozone Layer का क्या काम होता है, देखो ओजोन क्या काम करता है, सन से जो अल्ट्रावायलेट रेज आती है ना, उनसे Ozone Layer हमें क्या करता है, प्रोटेक्ट करके रखता है। What is the function of ozone layer? Ozone layer protect us from the ultraviolet radiation. तो अगर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन अर्थ के ऊपर आती हैं तो उससे हमें क्या प्रभाव पड़ेगा? अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से देखो क्या हो सकता है, स्किन कैंसर हो सकता है, आंखों के ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है, है ना। तो वो रेडिएशंस बहुत ही ज़्यादा क्या होती हैं, तेज़ होती हैं, फास्ट होती हैं, है ना। क्लियर। तो अब Ozone Layer क्या होती है, देखो जब हम अर्थ के काफ़ी किलोमीटर तक ऊपर जाते हैं ना, तो एक लेयर बनती है जिसको हम क्या बोलते हैं, ओजोन, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, ओ थ्री। तो ये ओ थ्री कैसे बनता है, देखो एटमॉस्फेयर में क्या होता है, ओ टू ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, ठीक है, और ये ओ टू जब ऊपर जाता है ना, तो ये ऊपर जाके क्या हो जाता है, डिसोसिएट हो जाता है, यानी कि ओ प्लस में ओ, जिसे हम नेसेंट ऑक्सीजन बोलते हैं, और फिर ये ओ टू के साथ मिक्स होके ओ टू प्लस में ओ हमारे पास क्या बन जाता है, ओ थ्री। तो ओ थ्री हमारे पास क्या है, ओजोन का फॉर्मूला। ओ थ्री क्या है, ओजोन का फॉर्मूला। तो देखो डिप्लेशन का मतलब क्या है, डिप्लेशन का मतलब है डिस्ट्रॉय होना, खत्म होते जाना। तो Ozone Layer डिप्लीट हो रही है, डिप्लीट का मतलब खत्म होता, खत्म होती जा रही है। तो अगर Ozone Layer खत्म हो गई है ना, तो क्या होगा, देखो ozone layer is the weakness of the ozone layer of the earth surface due to the harmful ultraviolet sun rays can directly reach the sun and many harmful diseases can be separate like skin cancer, skin problem, etc. Climate change, है ना। Climate Change जैसे हम लोग पहले क्या देखते थे कि अक्टूबर में या सितंबर में सर्दी पड़नी स्टार्ट हो जाती थी, लेकिन अब हम क्या देखते हैं कि सितंबर अक्टूबर में बरसात ही होती रहती है, आगे जाके दिसंबर में या जनवरी में सर्दियाँ स्टार्ट हो रही है। तो थोड़ा सा क्लाइमेट क्या हो गया, चेंज हो गया। या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि देखो अब पहले जो टेम्परेचर होता था वो 40 के अबव नहीं जाता था, फिर धीरे धीरे 42 हो, हो गया टेम्परेचर, 45, इवन अब तो टेम्परेचर 50 के अबव भी जाने लग गया। यानी कि ये क्या चीज़ है, Global Warming ही तो है, जो अर्थ का टेम्परेचर क्या हो रहा है, डे बाय डे इंक्रीज कर रहा है। तो इसको हम क्या कह सकते हैं कि ये क्या है, Climate Change है। अब देखो कैसे, due to increase population, pollution, global warming, depletion of ozone layer, the earth surface has becoming hotter day by day, causing melting of glacier and making ecosystem unbalanced. अगर Global Warming होगा तो क्या होगा, है ना, हमने पहले भी बात की, अगर Global Warming होगा तो अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज करेगा। अगर अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज किया तो क्या होगा, अर्थ के ऊपर जो ग्लेशियर्स हैं बड़े बड़े बर्फ़ के जो पहाड़ हैं वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। और अगर उन्होंने मेल्ट करना स्टार्ट कर दिया तो उनका जो वाटर होगा वो कहाँ पे जाएगा, समुंदर में जाएगा, है ना, ओशंस में जाएगा। तो वहाँ से क्या होगा कि वाटर जो लेवल है वो बढ़ जाएगा, तो समुंदर के किनारे बसने वाले जो एरिया हैं वहाँ पे बाढ़ आ जाएगी और वो सारे एरिया क्या होंगे, ख़त्म हो जाएगा। तो ये सारे किसके इफेक्ट थे, अनबैलेंस इकोसिस्टम का इफेक्ट था। पॉपुलेशन कंट्रोल, अच्छा अब हम इसको क्या कर सकते हैं, जो हमारा Environment Change हो रहा है, है ना, उसको हम कैसे सेट कर सकते हैं, कैसे हम उसको बचा सकते हैं, उसके क्या क्या स्टेप हैं। सबसे पहले तो पॉपुलेशन कंट्रोल, हमें पॉपुलेशन कंट्रोल करना चाहिए, है ना, प्लांट फैमिली होनी चाहिए। रिफॉरेस्टेशन, ज़्यादा से ज़्यादा हमें पेड़ लगाने चाहिए, पेड़ नहीं काटने चाहिए। रिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है, प्लांटिंग the tree, और हम उसको कट नहीं करेंगे ट्री को, है ना, ऐसा हमें सोचना चाहिए। और उसके कई सारे वेज हो सकते हैं, जैसे हम लोग स्कूल में क्या करते हैं, अपना बर्थडे वगैरह सेलिब्रेट करते हैं तो उस टाइम हम मतलब कि प्लांटिंग करें ट्री की, है ना। जो हमारे इधर उधर कहीं हम देखते हैं कि हमारे घर के आसपास पार्क होता है, वहाँ पे हम ट्रीज़ लगाएं, कहीं सड़क के किनारे, है ना, वहाँ पे हम अपनी जो कोई गली है वहाँ पे अगर लग सकता है तो वहाँ पे लगा के फिर उसकी क्या करें, हम देखभाल भी करें। तो in order to conserve nature we should encourage reforestation in which same number of trees should be planted which have been cut earlier. और और हम इकोसिस्टम को बचाने के लिए क्या कर सकते हैं, लोगों को इसके बारे में जानकारी दे सकते हैं, separating awareness and educating people about the three R. Then what is three R? Recycle, है ना, रीयूज, रिड्यूस। अब री 3R का मतलब क्या होता है, रीयूज, रिड्यूस, रिसाइकिल। रीयूज का मतलब चीज़ों को बार बार हमें यूज़ करना है, जैसे प्लास्टिक के डब्बे हो गए, कोई बाहर से हम जैम लेके आते हैं ना, उसका जो कंटेनर हो गया उसको हम घर में किसी भी रूप में दूसरे तरीके से लगा सकते हैं। तो बार बार उसका हमने क्या करना, एक ही चीज़ का रीयूज़ करना। हमने प्लास्टिक के पॉलीथीन नहीं लेने, हमने घर में कपड़े का पॉलीथीन बनाना और उसी का बार बार क्या करना, हमने यूज़ करना है। रिड्यूस, मैक्स जितना हो, कम से कम हो सके हमने प्लास्टिक का यूज़ करना है ना। प्लास्टिक को हमने बैन ही करना है बिल्कुल, क्योंकि उसकी वजह से भी क्या होता है, सॉइल पोल्यूशन होता है, क्योंकि हमें पता है जो प्लास्टिक है वो ख़त्म नहीं होती।
उसके बाद रिसाइकिल, रिसाइकिल का मतलब जैसे कोई भी प्लास्टिक की चीज़ है तो हम उसको क्या कर सकते हैं, जो आ, मतलब ख़रीदने वाले आते हैं ना टूटी हुई प्लास्टिक को, उनको हम बेचेंगे, वो आगे फैक्ट्री में सप्लाई कर देते हैं और उसके बाद प्लास्टिक की चीज़ों से वो मग, बाल्टी, इस तरीके की चीज़ बना सकते हैं। तो हमें उसका क्या करना चाहिए, रिसाइकिल करना चाहिए। जैसे पेपर का हो गया, वो भी हमें रद्दी बेच देनी चाहिए, वो आगे फैक्ट्री में जाती है और वहाँ से वो रिसाइकिल होके दोबारा से हमें मिल जाता है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा 3R का यूज़ करना चाहिए। Follow the law and pollution check, time to time हमें पोल्यूशन चेक करवाना चाहिए और जितने भी लाज हैं इससे रिलेटेड इकोसिस्टम को बैलेंस करने के लिए वो सारे लाज हमें क्या करने हैं, फॉलो करने चाहिए। Don't use bulb, use CFL। हमें बल्ब का यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे क्या होता है, बल्ब में इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा कंज्यूम होती है ना। C F F S chlorofluoro lamp का यूज़ करना चाहिए हमें। सी एफ एल का मतलब क्या है, क्लोरोफ्लोरो लैम्प, ये कम एनर्जी को क्या करता है, कंज्यूम करता है, इस वजह से। Don't use plastic bag, plastic का बैग यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि हम क्या करेंगे, पेपर का बैग या फिर कपड़े का बैग हम यूज़ करेंगे। हमने पेट्रोल का यूज़ कम से कम करना है क्योंकि उससे जो धुआं निकलता है ना, उसके अंदर सी ओ टू होता है, तो उससे भी क्या होता है, Global Warming होती है। तो हमने पेट्रोल का यूज़ भी नहीं करना, क्लियर। हम क्या करेंगे, सी एन जी का यूज़ करेंगे। What is the full form of CNG? Compress natural gas. Flood management, बाकी ये वाला टॉपिक हम कल करेंगे। Clear, thank you.